Python interpreter. तो VSCode पे जाना है, व्यू को सिलेक्ट करो और कमांड पैलेट को ओपन करो। यहाँ पर कमांड पैलेट आ चुका है। यहाँ पर लिखना है सिंपली Python और सिलेक्ट interpreter. तो इसको क्लिक करके आप interpreter को सिलेक्ट कर सकते हो। वर्जन को चेक करने के लिए CMD में जाना होगा। यहाँ पर CMD को क्लिक करके लिखना होगा कि Python slash slash version 3.11.7, इसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर Python 3 को आप सिलेक्ट करके रन कर सकते हो फाइल को। ठीक है, मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस प्रोग्राम को रन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मेरे 30 आ चुका है आंसर। अगर ये interpreter आपके नहीं चलता है तो आप सिलेक्ट में जाकर 3.12 सेट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर मैंने कर दिया और ये भी रन हो चुका है, 30 आंसर आ चुके हैं। इस प्रकार आप किसी भी लैंग्वेज के interpreter को सिलेक्ट कर सकते हो और उसे रन कर सकते हो। So thank you for watching.